गुड़ाफरन और अलो फ्यू क्लास फर्स्ट सेकंड सेमिस्टर की बुक में आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नमबर फोर जिसका नाम है दा रेंबो रेंबो होता है इंदर धनुष जो हमें बारिश के बाद ही दिखाई देता है आसमान में जैसे कि यहाँ पे चितर में दिया गया है देखो रेंबो निकला हुआ है बारिश के बाद ही यहाँ पे कितने सारी चीजे हैं हमारे आसपास में पेड़ है घास है लाल कलर का पोस्ट बॉक्स है ओरेंज है यह गर्ल है यहाँ पे enjoy कर रही है यहाँ पे flowers है यह सारी चीजे यहाँ पे present है चलिए अब हम read करना start करते है red is the post box out in the street देखो यहाँ पे चितर में दिया गया है कि एक लाल रंग का post box है जो की गली के बाहर है जहां अगर हमें कुछ भी letter वगेरा send करना होता है बेजना होता है तो हम इसमें डालते हैं तब यहाँ से जो है डाकिया लेता है और फिर जो है बाटने के लिए गलियों में निकल पड़ता है orange is the fruit delightful to eat संत्रा एक फल है जो खाने में बहुत जादा ही स्वादिस्ट लगता है और हमें खाने में बहुत अच्छा भी लगता है yellow is the marigold gay and bright पीला कलर का फूल है गैंदे का जो की बहुत अच्छा दिख रहा है सम लैंगिक है और उज्वल भी है green is the grass where we roll with delight green यहाँ पे देख सकते हो green grass है जहाँ पर क्या है कि हम खुशी से जो है late भी सकते हैं load port भी हो सकते हैं जैसे हमें बहुत अच्छा लग रहा है हमारा nature प्राकरती बहुत अच्छा लग रहा है हमें तो थोड़ा सा हम जो है gas पे जो है load port भी हो सकते हैं उसे भी करने में हमें बहुत अच्छा लगता है Blue is the color we see in the sky देखो आस्मान जो है वो नीला है हम आस्मान में देखते हैं आस्मान क्या है नीला है Violet is the flower that is modest and sky आकाश में देखते हैं बैगनी फूल है जो विनम्र और शर्मीला है इंडिगो रंग है हम नहीं जानते लेकिन ये सभी इंद्रधनुष में है